जब तक Modi है तो मुमकिन है। Modi के बाद क्या होगा ये नहीं जानते हम लोग।
तो इस वक्त हम इंडिया गेट पर मौजूद हैं और इंडिया गेट पर देश के हर कोने से लोग पहुंचते हैं और ऐसे में 2024 चुनाव को लेकर जनता का मिजाज जानने की हम कोशिश करेंगे और जनता की नब्ज टटोलने की कोशिश करेंगे आखिर जनता के अंदर क्या कुछ चल रहा है। क्योंकि अगर विपक्ष की बात की जाए तो विपक्ष लगातार एकजुट होने की बात कर रहा है। चाहे राहुल गांधी की बात की जाए तो उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा निकाल कर विपक्ष को एकजुट करने का काम किया, तो वहीं अगर nitish kumar की बात की जाए तो वो भी कांग्रेस को निमंत्रण भेजे हैं और कहा है कि अगर एकजुट हो जाते हैं तो 2024 में bjp 100 सीटों से नीचे में समेट जाएगी। तो ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि आखिर 2024 चुनाव कौन जीतेगा। ऐसे में हम जनता से बातचीत करने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे आखिर उनके मन में क्या कुछ चल रहा है। तो 2024 को लेकर हम जनता से बात करेंगे, जनता के अंदर क्या कुछ चल रहा है। क्या नाम है आपका?
नरेंद्र।
नरेंद्र जी, क्या लगता है 2024 को लेकर कौन आएगा?
आ, फिर से Modi जी की सरकार आएगी और साढ़े तीन सौ से भी ज़्यादा उनकी सीटें आएगी, आ, क्योंकि सामने विपक्ष की भूमिका में अभी इस समय तक कोई नहीं दिख रहा है और आने वाले समय में भी मुझे तो नहीं लगता कि कोई भी होगा।
लेकिन अगर बात की जाए आ, Rahul गांधी की, तो वो भारत जोड़ो यात्रा भी निकाली है, कहीं ना कहीं विपक्ष को एकजुट करने की बात कह रहे हैं।
ऐसा कोई प्रभाव नहीं है उनकी, उनकी यात्रा का कोई भी प्रभाव नहीं है।
अगर बात की जाए आ, अमेरिका के जो अरबपति हैं, बिजनेसमैन हैं, जिनका नाम है जॉर्ज सोरोस, जो कि यहाँ पर भारतीय मुद्दों में हस्तक्षेप कर रहे हैं, क्या लगता है अडानी वाले मुद्दे में भी उन्होंने हस्तक्षेप किया और कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को इस पर टिप्पणी करना चाहिए, क्या नहीं लगता कि विदेशी ताकतें भी साजिश रच रही 2024 को लेकर?
ऐसा कोई मुद्दा नहीं है इस समय।
तो nitish kumar भी तो हैं इस इस लाइन में, वो भी प्रधानमंत्री का सपना देख रहे हैं बनने का।
वो अपनी मुख्यमंत्री के तौर पे अपनी आखिरी पारी खेल रहे हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you.
तो इस वक्त हम इंडिया गेट पर मौजूद हैं और यहां पर जनता से जानने की कोशिश करेंगे कि 2024 चुनाव को लेकर जनता के अंदर क्या कुछ चल रहा है, नब्ज टटोलने की कोशिश करेंगे कि जनता क्या कुछ चाह रही आखिर है। तो इसके साथ साथ अगर आपको बता दें कि विपक्ष की बात करें तो विपक्ष लगातार हुंकार भर रहा है 2024 को लेकर और एकजुट करने की कोशिश कर रहा है। तो ऐसे में जानना ये जरूरी हो जाता है कि 2024 को लेकर आखिर जनता क्या चाहती है, जनता के अंदर क्या कुछ चल रहा है, क्योंकि इंडिया गेट पर देश के अलग-अलग कोने से यहाँ पर लोग पहुँचते हैं, तो लोगों से जानना बेहद ज़रूरी हो जाता है कि आखिर उनके मन में क्या कुछ चल रहा है, आखिर किसको वो इस बार मुख्यमंत्री बनाना चाह रहे हैं 2024 को लेकर। क्या नाम है आपका?
रंजीत सिंह, संगम बिहार से।
कहाँ से आए हो? क्या लगता है 2024 को लेकर कौन प्रधानमंत्री बनेगा?
सर जिस हिसाब से मैं देख रहा हूँ इस बार केजरीवाल केजरीवाल जीता हमारे यहाँ पे।
नहीं, प्रधानमंत्री कौन बनेगा? जैसे कि नरेंद्र Modi जी।
नरेंद्र Modi.
ठीक है, आपका नाम क्या है?
अनूप कुमार।
कहाँ से आए हो?
मैं गोरखपुर से आया हूँ।
क्या लगता है 2024 को लेकर?
Modi जी आएंगे।
क्यों क्यों Modi जी आएंगे?
भाई अभी वो दस साल हो गया उनको, वो उनका ही पूरा प्रभाव है, वही काम कर रहे हैं।
क्या नाम है आपका?
जीवन कुमार, नेपाल से।
आ, क्या लगता है कौन आएंगे?
मुझे नरेंद्र Modi आएंगे क्योंकि मुझे नेपाल और भारत के संबंध बहुत अच्छा लग रहा है। इन दोनों में दोस्ती बहुत अच्छा लग रहा है और इसी कारण से आगे बढ़ रहा है। नेपाल और भारत दोनों की दोस्ती बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे भी प्राउड फील हो रहा है मैं कि इंडिया गेट में आ रखा हूँ कि मैं फ्रॉम नेपाल से हूँ, क्योंकि मुझे अच्छा लग रहा है। आज बच्चों के साथ आ रखा हूँ, मेरा बेटा आया है, मेरा फैमिली सब चीज़ आ रखे हैं और मैं नेपाल से हूँ। और मुझे
क्या लगता है नरेंद्र Modi के आने से और भी दोस्ती गहरी हुई है?
नरेंद्र Modi आने से बहुत अच्छा पुरानी दोस्ती हमें याद दिलाया है और हमारी जो दोस्ती है पुराने, बहुत पुराने टाइम से, और बहुत अच्छा लग रहा है। और नरेंद्र Modi ही रहे हमेशा, क्योंकि हमारे प्यार हमेशा, हमें दोनों दोस्ती हमेशा ना।
बहुत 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 शुक्रिया। आपका नाम क्या है?
सत्यनारायण, अहमदाबाद से।
कहाँ से आए हैं आप? अहमदाबाद से। क्या लगता है इस बार 2024 के चुनाव को?
Modi ही आएंगे।
Modi आएंगे। हाँ। विपक्ष भी तो हुंकार भर रहा कि हम आएंगे इस बार।
Modi आने से ही भारत का विकास हो सकता है। Modi ही सब कुछ कर रहे हैं और कोई विरोधी वाला पार्टी कोई कुछ करने वाला नहीं है। Modi ही सब कुछ कर रहे हैं आजकल।
Rahul गांधी की अगर बात की जाए वो भी तो हुंकार भर रहे हैं।
ओमकार क्या भर रहे हैं? क्या देश में कुछ नया कुछ ना कुछ ला के दे रहे हैं क्या? कुछ नहीं ला के दे रहे, देने वाले हैं। Modi जी ही सब कुछ करने वाले हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो यहाँ पर जनता तमाम मौजूद है और 2024 को लेकर हम जिस तरीके से चर्चा कर रहे हैं, तमाम लोगों से बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर 2024 में किसकी सरकार बनेगी, तो लगातार हम बात कर रहे हैं। क्या नाम है तुम्हारा?
अन्नू, बदरपुर, फरीदाबाद।
कहाँ से आए हो? क्या लगता है 2024 चुनाव को लेकर किसकी सरकार बनेगी?
Modi जी की बनेगी।
Modi जी की। और विपक्ष जो Rahul गांधी
वो तो आसपास भी नहीं कहीं,
आसपास भी नहीं है। और अगर इनकी arvind kejriwal जी की बात की जाए,
वो थोड़े रहेंगे आसपास, लेकिन Modi जी आएंगे वापस तो आना।
Modi जी ही वापस आएंगे।
हाँ जी।
तमाम लोग यहाँ पर हैं, एक एक करके जरा बात करने की कोशिश करेंगे। आ, और भी जो लोग हैं उनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे, जरा अंदर चलेंगे और उन लोगों से बातचीत करने की कोशिश करेंगे कि उनके दिल में क्या कुछ चल रहा है, नब्ज टटोलने की कोशिश करेंगे।
तो 2024 चुनाव को लेकर हम लगातार चर्चा कर रहे हैं, जनता से जानने की कोशिश कर रहे हैं कि 2024 में आखिर कौन आएगा, क्योंकि अगर बात की जाए कांग्रेस की तो कांग्रेस भारत जोड़ो यात्रा निकाल रही है। वहीं अगर nitish kumar की बात की जाए तो वो भी विपक्ष को एकजुट करने में लगे हुए हैं। इसी बीच हम आ, इंडिया गेट पर मौजूद हैं, तमाम जनता हमारे साथ है, एक एक करके सभी से हम बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
अजय कुमार चौरसिया।
अजय, कहाँ से आए हैं आप?
जौनपुर डिस्ट्रिक्ट से।
उत्तर प्रदेश से हैं?
जी, यूपी से।
यूपी से। हाँ, इस वक्त इंडिया गेट घूमने आए थे यहाँ पे?
जी जी जी, घूमने आए थे।
अच्छा, अब इसी के साथ साथ ये भी बता दीजिए कि 2024 में आप किसको देख रहे हैं, कौन आएगा?
जी, नरेंद्र मोदी जी आना चाहिए।
आ, विपक्ष की बात की जाए, अगर कांग्रेस की बात की जाए तो वो भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं, सबको एकजुट करने की बात कह रहे हैं, तो उनका नहीं लग रहा है?
नहीं सर, उनका नहीं लग रहा है क्योंकि उनका काम अच्छा नहीं है।
अच्छा।
नरेंद्र मोदी का काम अच्छा है, उनका काम बोलता है।
अच्छा, उनका काम बोलता है। और क्या कुछ अच्छा लगता है नरेंद्र मोदी जी का, जिस तरीके से आपने काम वगैरह की बात कर रहे हैं?
सर, हमारे यूपी में नरेंद्र मोदी जी बहुत से काम किए हैं।
अच्छा।
जी, सड़क वड़क ये सब कुछ ऐसा बन गए हैं कि आने जाने में कोई सुविधा सुविधा नहीं हो रहा है, सुविधा ही सुविधा है सब कुछ।
और प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत तमाम लोगों को घर वगैरह भी मिले हैं।
जी जी, हमारे मोहल्ले में, गांव में बहुत से लोगों को मिला है, कॉलोनी वैसा पास हुआ है, आवास योजना भी पास हुआ है। ऐसा है कि हर चीज़ सुविधा दे रहे हैं नरेंद्र मोदी जी।
क्या लगता है जिस तरीके से विपक्ष एकजुट होने की बात कर रहा है कि सारे लोग एक होकर हम चुनाव लड़ेंगे, तो ये कारगर साबित हो पाएंगे या फिर आ, कुछ भी नहीं कर सकते नरेंद्र मोदी जी का?
नहीं नहीं, नरेंद्र मोदी का कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनके साथ पूरी इंडिया है।
अच्छा अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो और लोगों से भी बात करने की कोशिश करेंगे इसी विषय पर। तो हम आगे बढ़े और भी लोग इंडिया गेट पर मौजूद हैं जो घूमने वगैरह आए हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करते हैं कि 2024 चुनाव को लेकर उनके अंदर क्या कुछ चल रहा है। सर, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम मनोज कुमार शर्मा है भाई साहब। मैं एक अध्यापक हूँ और यहाँ बच्चों को लेकर आए हुए हैं पिकनिक के लिए।
अच्छा, मन अच्छा, इसी दौरान अगर आपसे जाना जाए कि 2024 चुनाव को लेकर क्या देखते हैं, क्या लगता है, क्योंकि विपक्ष जो है वो एकजुट होने की बात कह रहा है और मोदी जी को हराने की बात कह रहा है, तो आपको क्या लगता है क्या ये कामयाब हो पाएंगे जिस तरीके से arvind kejriwal हों या फिर कांग्रेस भारत जोड़ो यात्रा भी निकाली उन्होंने?
नहीं, जब तक हमारी मेरी जो पर्सनल सोच है वो एक है, जब तक एक प्रकार से तुष्टिकरण की ये नीति अपनाकर जो चल रहे हैं केजरीवाल जी या मोदी जी, दोनों को ही एक प्रकार की जो तुष्टिकरण की नीति है उसको छोड़ना पड़ेगा, कट्टरपन जिसे बोलते हैं। मोदी जी चाहते हैं कि बिल्कुल हिंदुत्व रहे और केजरीवाल जी चाहते हैं कि केवल एक मुसलमान को ही प्रेफर करा जाए। ऐसा ना कर कर सभी धर्मों को समान रूप से मानने वाले देश के अंदर समान रूप से सबका विकास करने के बारे में जो पार्टी सोचेगी वही सक्सेस होएगी। मोदी जी की नीतियाँ बहुत बढ़िया हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, पर केजरीवाल जी भी जिस लाइन लाइन पे चल रहे हैं उसमें अगर और इम्प्रूवमेंट कर लें तो वो बहुत सीटें ले सकते हैं, पर जो ओवरऑल सरकार दिख रही है वो अभी भी विपक्ष में कोई नहीं दिख रहा Modi जी की टक्कर में।
अच्छा, अगर बिहार के नीतीश जी की बात कर ली जाए तो वो भी मुख्यमंत्री बनने के सपने देख रहे हैं और कह चुके हैं कि अगर कांग्रेस हमारे साथ आ जाए तो bjp सौ से भी नीचे सिमट जाएगी, रह जाएगी। क्या ये अपने मंसूबों में कामयाब हो पाएंगे? क्योंकि इनको पलटू राम भी कहा जाता है, पहले bjp में थे और इसके बाद अब आरजेडी में।
सर, नीतीश जी का क्या रहा है, नीतीश जी एक लोकल नेता ही बनकर रह गए हैं, क्योंकि वो जैसे पलटी, जितनी पलटी मारी है वो केवल बिहार में ही मारी है, बिहार से बाहर वो कोई अपनी पलटी नहीं मार पाए हैं। इसी प्रकार से जो कांग्रेस है वो भी सिमट कर इतनी छोटी रह गई है कि वो चाहे नीतीश जी के साथ लगे, चाहे कांग्रेस केजरीवाल जी के साथ लगे या किसी भी गुट के साथ लग ले, वो उद्धार नहीं कर पाएंगे। पूरा विपक्ष भी अगर एक एकजुट हो जाएगा, जो कि होता नहीं है, हर बार होने की कोशिश करता है पर होता नहीं है, क्योंकि एक दूसरे के सगे ही नहीं है कोई, सब एक मतलब से जुड़ते हैं, जब देखते हैं मतलब नहीं साध रहा तो वो सब बिखर जाते हैं। और bjp का अपना स्टैंड जो वो इतना मजबूत है, उसके कुछ कार्य इतने ज़्यादा अच्छे हो चुके हैं जिनको देखते हुए जो उसके अगेंस्ट में लोग थे वो भी सोचते हैं कि जब तक विपक्ष में कुछ ऐसा होगा ही नहीं तो खाली वोट देने का क्या फ़ायदा है। या तो विपक्ष इतना मजबूत हो, एकजुट हो और वो कुछ ऐसी पॉलिसी दिखलाए जिससे कि Modi जी के से ज़्यादा लोगों को नज़र आए, देश का विकास, देश के लिए, लोगों के लिए अपना विश्वास।
अच्छा,
जब तक वो नज़र नहीं आएगा तब तक लगता नहीं है कि हाँ भाई bjp को हराने वाला फ़िलहाल कोई।
लेकिन एक चीज़ आप देख रहे हैं, अभी मीडिया में काफ़ी चल भी रहा है कि जो आ, अमेरिका का एक बिजनेसमैन है जॉर्ज सोरोस जिनको बोलते हैं, वो देश में जो है एक प्रोपोगंडा फैला रहे हैं और अपने देश की चीज़ों में हस्तक्षेप कर रहे हैं। जिस तरीके से अडानी वाला मुद्दा उठा था उस पर भी उन्होंने टिप्पणी की कि सदन में प्रधानमंत्री जी को इस पर बोलना चाहिए। क्या लगता है जो विदेशी साजिशें हैं ये आ, कामयाब हो पाएंगी भारत में?
सर, उनके बारे में बहुत हद तक तो नॉलेज लोगों को नहीं है। मुझे भी चीज़ नॉलेज अखबार से मिली है, वो यही कहती है कि वो थोड़ा सा मेंटली डिस्टर्ब आदमी है शायद, और उनके पास चूंकि अथा प्रॉपर्टी है तो वो प्रॉपर्टी को हमेशा एक अगेंस्ट में लगाने करते हैं, चाहे वो खुद अमेरिका में लगाना हो, चाहे वो चाइना के अंदर लगाना हो या दूसरी कंट्री में लगाना हो, उसको केवल ये चाहिए कि लोग डिस्ट्रैक्ट रहें। जो सत्तारूढ़ पार्टी होगी उसके अगेंस्ट में काम करके वो चाहता है कि हाँ भाई एक अट्रैक्शन उनका वहाँ से हटकर उसकी तरफ लगा रहे। और चूंकि अथा पैसा है, अब उस पैसे का कितना मिसयूज़ करना चाह रहा है, जिसके अंदर वो शायद सक्सेस भी हो जाता, पर जो अब सुनने में आ रहा है कि हमारे जो विदेश मंत्री गए हुए हैं उन्होंने बहुत हद तक कंट्रोल में कर लिया है और उसकी जो साजिश थी अडानी के खिलाफ कह लो या वैसे कह लो, उसका भी धीरे धीरे पर्दाफाश होता चला जा रहा है। और जैसा कि लग रहा है कि शायद वो अपनी साजिश में कामयाब नहीं होगा, क्योंकि हमारे यहाँ की सरकार फ़िलहाल बहुत मजबूत पोजीशन में है।
तो क्या लगता है 2024 के अगर चुनाव की बात की जाए तो कौन बनेगा प्रधानमंत्री?
सर, प्रधानमंत्री तो केवल।
तो हमें और भी लोग मिल गए हैं, उनसे भी चर्चा कर लेते हैं 2024 चुनाव को लेकर कि उनके मन में क्या कुछ चल रहा है। जिस तरीके से विपक्ष हुंकार भर रहा है कि 2024 में हम ही हम हैं, तो जरा जनता से भी जान लेते हैं कि 2024 को लेकर उनके मन में क्या कुछ चल रहा है। सर, आपका नाम क्या है?
सुधांशु शेखर सिंह, गुड़गांव से।
कहाँ से आए हैं आप? गुड़गांव से आए हैं। आ, क्या कहेंगे 2024 को लेकर जिस तरीके से विपक्ष हुंकार भर रहा है और अभी ये यात्रा भी निकाली गई कांग्रेस की तरफ से, और उधर nitish kumar की बात की जाए तो वो भी विपक्ष को एकत्र करने में लगे हुए हैं 2024 को लेकर।
देखिए 2024 क्या, अब उनतीस की बात कीजिए, चौबीस तो फाइनल है।
फाइनल मतलब कौन?
Modi के सिवा कोई है ही नहीं, इनका विकल्प ही नहीं है। और यात्रा से क्या होना, कुछ नहीं होने वाला है, यात्रा फ्लॉप हो गया है।
नहीं, भारत जोड़ो यात्रा निकाली गई, उसमें बताया गया कि उन्होंने भारत को जोड़ने का काम किया है, तमाम लोगों को एकत्र करने का काम किया है।
हाँ, भारत तो जोड़े हैं, सिर्फ कांग्रेस तोड़े हैं। कांग्रेस सब बिखरते जा रहा है, कांग्रेस बिखरते जा रहा है, अब भारत जोड़ते जा रहे हैं, तो तू जो जुटा कहाँ?
कैसे कांग्रेस तोड़े?
इसलिए Rahul से कुछ नहीं होने वाला है। Modi के सामने Modi है तो मुमकिन है, इसके अलावा कुछ नहीं है अभी।
अगर nitish kumar की बात की जाए तो nitish kumar भी लगे हुए हैं, वो कह रहे हैं अगर कांग्रेस हमारे पाले में आ जाती है, एकजुट हो जाते हैं, तो कहीं ना कहीं bjp को 100 से भी कम सीटें आएंगी खाते में bjp के।
नीतीश बाबू तो पहले अपना दल तो बचा ले, अभी उनमें से कुशवाहा हट गए। इसके अलावा अब जेडीयू जो है टूट चुका है, उनका ही नहीं आधार है तो देश में आधार क्या खोजेंगे, और उनका समर्थन कौन करने वाला है?
आपका क्या नाम है?
रविंद्र प्रसाद सिंह।
रविंद्र जी, आप कहाँ से आए हैं?
हम तो छतरपुर से आए हैं, लेकिन हम बिहार के रहने वाले हैं।
अच्छा, बिहार के रहने वाले हैं, तो सवाल यहाँ जायज़ बन रहा था जो nitish kumar वाला मैंने सवाल किया है।
यहाँ से तो हम भी है ना।
आ, अच्छा, आपसे, आप भी बिहार से हैं। nitish kumar जी हुंकार भर रहे हैं 2024 को लेकर और उनको पलटू राम के नाम से भी जानते हैं, क्या कहेंगे?
क्या पलटू राम है हैं तो कहेगा का, इधर को छोड़कर उधर, उधर से छोड़कर उनका वही काम है, जिधर पलटा मिला उधर चले जाएंगे, सत्ता मिला उधर चले जाएंगे।
तो 2024 को लेकर अगर देखा जाए तो विपक्ष की तरफ से कई चेहरे हैं, कह रहे हैं कि हम बनना चाहते हैं प्रधानमंत्री, हम हम का ज़्यादा देखने देखने को मिल रहा है। ऐसे में बाजी कौन मारेगा 2024 में?
bjp छोड़कर दूसरा कोई नहीं विकल्प है।
ऐसा आपको क्यों लगता है कि bjp बाजी मारेगी? ऐसा आपको क्यों लगता है? आखिर क्या खूबियां हैं bjp?
यह है कि bjp में सब कुछ है, नीतीश बाबू तो फेलियर हैं, वो खाली इधर से दल बदलू अपना सीट बचा रहे हैं, उनका अब सीट बचेगा कि नहीं वही बात है।
अगर आम आदमी पार्टी की बात की जाए तो वो भी आ, कहीं ना कहीं विपक्ष के साथ चलते हुए दिखाई दे रहे हैं, हाथ से हाथ मिलाते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्या कहेंगे?
बात तो सही है, तत्काल में अभी सिसोदिया जी को अंदर जाने दीजिए, उसके बाद में क्लियर हो जाएगा जब मैंने केजरीवाल कहाँ है कहाँ नहीं है।
वो तो कहते हैं झूठे आरोप हैं, बस केवल जो एजेंसियां हैं वो केवल दुरुपयोग कर रही हैं।
कहीं 26 तारीख को कहीं चले गए सीबीआई के पास तो शायद गिरफ्तारी हो जाए, ऐसी संभावना है। आखिर गिरफ्तारी हो गई तो समझिए केजरीवाल का सपना सब चक, चकनाचूर हो जाएगा। अरे एमसीडी निकल गया बात अलग है, क्या निकला, कुछ नहीं निकला, तो थोड़ा सा अंतर था, मार्जिन तो परसेंटेज के हिसाब से कोई ज़्यादा नहीं था, हाँ सीट में ज़्यादा आ गया।
अगर गुजरात की इन जगहों के चुनाव की बात की जाए और हिमाचल प्रदेश की बात की जाए, तो अगर गुजरात की खास तौर पर बात की जाए तो खाता तो खुला है आम आदमी पार्टी का।
तो हाँ खाता खाता ही नहीं खुला, राष्ट्रीय पार्टी भी बन गई।
वही वही तो फिर वो तो आगे के लिए भी सोच रहे हैं ना कि आगे कुछ बड़ा करेंगे मिलके विपक्ष के साथ।
हाँ सोच तो रहे हैं, सोचने से नहीं ना होगा, जनाधार
अगर अगर विपक्ष जुट जुट गया, एक साथ हो गए, हाथ मिला लिया सभी ने, तो क्या लगता है आपको?
पब्लिक वैसा है नहीं, पब्लिक के वो सब समझ गया है कि ये लोग क्या करेंगे।
यानी कि 2024 का अगर देखा जाए, समीकरण देखा जाए, तो आपके हिसाब से क्या लगता है फाइनल?
बस Modi.
Modi ji.
हाँ चौबीस ही नहीं उनतीस तक रिजर्वेशन हो चुका है, कंफर्म है टिकट, और उसके बाद के सोचा जाएगा, कोई दो मत नहीं है।
क्या ऐसी खूबियां हैं जो इतना आप गुणगान कर रहे हैं Modi जी का, क्या लगता है, क्या किया है?
आज आज देखिए विश्व पटल पर इंडिया के स्थान कहाँ है, आज टॉप पे पहुँच गया, उसके सामने कोई नहीं है अभी, सारा विश्व Modi की तरफ देख रहा है। अब इससे बढ़कर और क्या चाहिए। अब पहले यही था जब मैंने इंडिया को कोई पूछ पूछने वाला नहीं था, आज सब लोग पूछ रहे
अच्छा, आपको नहीं लगता है कि विपक्ष तो साजिश रच ही रहा है, एकजुट होने की कोशिश कर रहा है? अगर बात की जाए विदेशी ताकतों की, तो अमेरिका के जो एक बिजनेसमैन है जॉर्ज सोरस, इस समय नाम चल रहा है मीडिया में, वो भी हस्तक्षेप कर रहे हैं भारतीय चीज़ों में, भारतीय चीज़ों में हाथ डाल रहे हैं, हस्तक्षेप कर रहे हैं।
सोरस, हाँ हाँ
उनको लेकर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने दो टूक भी बोला है उनसे कि भारत की चीज़ों में आप मत घुसिए।
देखिए सोरस आज से नहीं है, बहुत पहले से है। अभी जितना भी विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, मुद्दा बनाने का काम तो सोरस ही कर रहा है। अभी एथी वाला क्या बोलते हैं बीबीसी वाला,
डॉक्यूमेंट्री जो बीबीसी ने बनाई थी 2002 के दंगों को लेकर, गुजरात दंगों को लेकर प्रधानमंत्री।
आज यहाँ जितना एनजीओ है सबको वही फंडिंग कर रहा है सोरस।
बस मेन व्यू है Modi हराओ, Modi को उतारो बस, और कोई व्यू नहीं है। अब विपक्ष में मुद्दा ही नहीं है। अब मुद्दा क्रिएट करता है लोग, किस तरह बनाता है लोग, कृत्रिम मुद्दा ही हो, उसी के बल पर चाहते हैं कि Modi को पीछे ढकेल दें, लेकिन संभव नहीं है। क्या कि जब जो स्थिति है, हमेशा ही लोग आरोप लगाता है, लोग नंगा हो जाता है खुद, अभी भी नंगा हो गया लोग। अरे Modi का ऐसे तो नहीं, जब सीएम थे तब से ही लोग कांग्रेस वाले पीछे पड़े हुए हैं, अब कुछ नहीं हो पाया, निकलते गए, आज भी निकलेंगे, आ फ्यूचर भी निकलते रहेंगे, इसमें कोई शक नहीं है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों लोगों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो और लोगों से भी बात करने की कोशिश करेंगे कि उनके मन में क्या कुछ चल रहा है। फिलहाल इन दोनों लोगों का जो कि बिहार के रहने वाले हैं, यहाँ पर घूमने आए हैं, यहाँ पर अपनी फैमिली के साथ, इनका साफ तौर पर कहना है कि 2024 में साफ है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ही आने वाले हैं। तो फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो 2022 चुनाव को लेकर हमने जनता से जानने की कोशिश की कि आखिर 2022 में किसकी सरकार बनने वाली है। तो साफ तौर पर जनता का कहना था कि कहीं ना कहीं वो लोग Modi के पक्ष में आए, क्योंकि Modi ने बहुत सारे काम किए, उनका ये कहना है। लेकिन एक सवाल मेरा जो था उनसे कि आखिर जिस तरीके से विपक्ष एकजुट होने की बात कह रहा है कि अगर एकजुट हो जाता है तो क्या Modi को हरा पाएंगे, लेकिन साफ तौर पर लोगों का कहना था कि चाहे विपक्ष कितना भी एकजुट हो पाए, लेकिन Modi के आगे कोई भी नहीं है। कैमरामैन मान के साथ Satyam Gaur, India Gate, Delhi, News Watch India.